आज का ध्यान आपको अपने शरीर के अस्तित्व की तरफ ध्यान देने के लिए और उसका धन्यवाद करने के लिए बनाया गया है यह ध्यान आपको रिलाक्स कर देगा हमारा शरीर एक मंदिर है और उसका ध्यान रखना हमारी सबसे बड़ी जिम्मेदारी लेकिन हम शरीर को सुन्ना भूल गए हैं और वो हमें हर वक्त संकेत देता रहता है तो इस ध्यान की मदद से हम अपने शरीर के साथ एक मित्रता बनाएंगे ये एक निर्देशित ध्यान है मेरी आवाज की मदद से आप अपने शरीर और मन के साथ बातचीत कर सकते हैं इस ध्यान की शुरुवात और अंत हम येस मंत्र कहके करेंगे येस एक आदर, प्रेम, धन्यवाद तथा चेतना के हर एक आयाम में विस्तार के लिए तो जो अब तक आपने न किया हो शरीर को एक आराम सायक सिती में लाएं लेट जाएं और आखे बंद कर लें ये पुष्टी कर लें कि शरीर ने एक ऐसी स्थिती प्राप्त कर ली है जो आप के लिए योग्य है और रिलाक्स हो जाएं बाहर से भीतर आते आते और ज्यादा रिलाक्स हो जाएं छोड़ दे वो सारे तनाव जिनकी इस समय आपको जरूरत नहीं आपके स्नायों में से आपकी हड्यों में से या शायद आपके दिल के कोनों में से छोड़ दे और खुद को रिलाक्स होने की संपूर्ण अनुमती दे आपके स्नायों में से और अब आपके भीतर से उठने दे एक ध्वानी और अनुभूती येस मंत्र की उसे सुने येस उसका विस्तार होने दे येस और हर एक येस के साथ आपका रिलाक्सेशन और भी गहरा जा सकता है तो खुट को कहते सुनो येस येस psicjes येस इस येस की ध्वनी को भीतर ले जाए और उसे गुंजने दे और ये आप से आप तक के बंधन को होने दे जिससे कि वो आपको मागदर्शन दे सके शरीर के विभिन भागो और अंगो तक जिनकी आज आपके विशेश दिहान की मांग और जरूरत है और अब हर एक भाग से बातचीत करे आपकी खुद की भाशा में आपके खुद के शब्दों में सही माइने से कहे मैं नस्दीक आके मित्र बनना चाहती हूँ मैंने कभी भी ये नहीं सोचा कि तुम मेरे लिए इतने सारे वर्षों से काम कर रहे हो और मैंने कभी भी तुम्हारा दन्यवाद नहीं किया और अब पुझे तुम्हारे लिए भविश में मैं क्या ज्यादा कर सकती हूँ कुम्हारे लिए धन्यवाद लिए वर्षों से कि उन्यवाद गुम्हार नहीं दीरे दीरे हलके से खुद के साथ बातचीत करते रहे ताकि आप सचेत और सजाग रह सके करते रहे से खुद के से लोगा रहे और जब आप अपने शरीर के साथ सजाक्ता से बातचीत कर रहे है मैं चाहूंगी कि आपका अचेतन मन ये जान ले कि वो जागरुकता और विश्राम का बंधन बांधना जारी रखे ताकि आप जहां भी जाए और जो भी करे वो आपके साथ रहे अपने शरीर के साथ चुड़िये उसका धन्यवाद कीचिये और उसे सुनिये दिखिये और महसूस कीजिये उसका जवाब और महसूस कीचिये अपने प्रॉवाह अपने अपने प्रॉवा कीचिये थोड़े ही समय में, मैं आपकी चेतना, आपकी सांसों की तरफ लाने को कहूंगी. तो खुद को यहीं, अभी, सांस लेते हुए अनुभव करें, और तैयार हो जाए बहुत गहरे से तीन बार सांस लेने, पीतर जाती सांस के साथ एक जाकृता और चेतना ले. तो एक गहरी सांस ले, एक बार फिर, फिर एक बार, और बाहर जाती अगली सांस के साथ, यह जाकृता रखते हुए, खुद को और भी गहरी आराम दायक स्थिती में जाने दें. और जितनी भी आराम की गहराई में आप होंगे, आप मेरी आवास के साथ संपर्क में रहेंगे. तो अब इस आराम में जाते हुए शरीर को महसूस करें. सर से भाव तक, दाए से बाए, अंदर से, बाहर से, आपकी सारी चेतना अपने शरीर की थरफ लाए. गद्धे पर लेटा हुआ शरीर, तक्ये पर धला हुआ सर, या फिर कोई शरीर में जकडन या दर्द. शरीर के अस्तित्व की तरफ जागरत हो जाए. बहुत सारे भिन भागों और क्रियाओं वाला अस्तित्व है, जो है ये शरीर. एक रहस्य जो है आपका शरीर. तो अब आपके शरीर के साथ बाते करने की शुरुआत करें. खुद की भाशा में खुद के शब्दों का इस्तिमाल करते हुए. मैं पास आके मित्र बनना चाहती हूँ. मैंने कभी भी ये नहीं सोचा था कि तुम मेरे लिए इतने सारे वर्षों से काम कर रहे हो. और मैंने कभी भी तुम्हारा धन्यवाद नहीं किया. और अब पूछें. तुम्हारे लिए भविश्य में मैं और क्या ज्यादा कर सकती हूँ. चाहती हैनल नहीं तुम्हारा थीजग कर जले कि तुम्हारा बच्छी कर दशका हूँ. जरे लिए ग्या हूँ. loo, मैंने कर दोगनी मैं तुम्हारा बԱ्ंस. और आज रात और हर एक रात जब भी भी आप सोने जाए और आपका सर हलके से तक्ये पर ढले तब आप अपने शरीर के साथ बात करना याद रखेंगे उसका धन्यवाद करेंगे शरीर के साथ एक नई मित्रता बनाएंगे शरीर को स्वस्थ और सहज होने दे शरीर के साथ बात चारीर के सवस्थ और सहज होने बात और साथ दक्ये भी आपका सवस्थ पर एकुझे रखेंगे चारीर के साथ जब डात और अब शुरू होते अनुभव करें येस मंत्र की ध्वनी हर एक येस जो आप सुन रहे हैं और अनुभव कर रहे हैं वो आपको और भी उपर ले आ रहा है हर एक येस आपको और सचेत और जागरुप कर रहा है तो कहते जाएं येस येस खुद को कहते सुनें येस येस खुद को वापस बुलाएं येस अपने आपको येस की आवाज से वर्तमान के इस खशन में जेतना से ले आएं वापस यहां आते आज के इस दिन में इस घड़ी में येस पूरी तरह से सतर्क और जातुक बनते हुए हाथों और पेरों की उंगलियां हिलाते हुए और जब आप तैयार हों, दीरे से आँखे खोले और बैठ जाए और इसके साथ आज का धिया समाप तो तै